Welcome to finding x. और आज जो हम देखेंगे वो देखेंगे टॉपिक जो है हमारा वो है value of polynomial. ये आपने पहले भी देखा है और इस चीज़ को समझा है, तो इसमें ज़्यादा टाइम मैं वेस्ट नहीं करूंगा। एक हम लोग पॉलिनोमियल यहाँ पे अज्यूम कर लेंगे, p x equals to x square minus x plus two. Okay, अब remainder theorem क्या होता है, factor theorem क्या होता है, ये दोनों के दोनों बहुत इंटरलिंक्ड है। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको f of x, p of x मैंने अज्यूम करके रखा हुआ है x square minus x plus two. Okay, तो अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि कोई भी एक पर्टिकुलर वैल्यू अगर हमको चेक करना है रिमाइंडर, मतलब अगर मान लीजिए मैं इसको डिवाइड कर रहा हूँ जी ऑफ एक्स से, जी ऑफ एक्स अगर मेरे को दे के रखा हुआ है एक्स माइनस वन, ठीक है, तो remainder theorem के लिए मैं क्या करूंगा, ये जी एक्स जो दे के रखा है उसको मैं इक्वेट कर दूंगा। ये मतलब आपको रफ वर्क में करना है एक तरह से। तो x minus one equal to मैं जीरो रख देता हूं, अगर x minus one equals to zero, x की वैल्यू मुझे क्या मिल गई, वन मिल गई। तो मैं अब यहाँ पे क्या निकालूंगा, पी ऑफ वन निकालूंगा यहाँ पे, ठीक है। जो भी आंसर मुझे मिलेगा फाइनल में वो मेरा यहाँ पे जो मिलेगा वो मेरी चीज क्या हो जाएगी, मतलब अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा और जो मुझे वैल्यू मिल जाएगी वो मेरा क्या हो जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, remainder theorem बोलते हैं। और ये किस तरह से सॉल्व किया है मैंने, अगर आपको बेसिक्स में कुछ डाउट है तो आप पुराने वीडियो अगर आप देखेंगे, पहली बार देख रहे हैं तो बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से आपको ये चीज समझ में आ जाएगी। ओके, अब देखिए factor theorem क्या होता है। नेक्स्ट जो हमारा छोटा सा जो टॉपिक है वो है factor theorem. Factor theorem के अंदर में क्या होता है, अगर मान लीजिए सेम वही प्रोसीजर है, आप पी ऑफ वन निकाल रहे हैं और मान लीजिए आपका जो फाइनल आंसर आया अगर वो जीरो आ जाता है तो इसका मतलब क्या हो गया, वो factor theorem हो गया, मतलब कंप्लीटली डिवाइड कर रहा है, रिमाइंडर जीरो आ गया तो क्या हो गया, factor theorem अपना अप्लाई हो रहा है। ओके, अब हम अपना प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि हमको ना एक पॉलिनोमियल गिवन है और उसकी हमें वैल्यूज ऑफ एक्स जो गिवन है उसके अकॉर्डिंग उसकी वैल्यू निकालनी है, मतलब पी ऑफ थ्री निकालना है। ये पी ऑफ एक्स जो है आपका ये गिवन है आपको यहाँ पे, राइट। अब वो पी ऑफ थ्री निकालना है, पी ऑफ माइनस वन निकालना, पी ऑफ जीरो निकालना है। तो मैं आपके लिए यहाँ पे कुछ वैल्यूज निकाल दूंगा, फिर आपके लिए इजी हो जाएगा। एक क्वेश्चन मैं कर देता हूँ यहाँ पे। हमको पी ऑफ एक्स तो यही गिवन है पूरा का पूरा जो टर्म है, मतलब जो आप देख पा रहे हैं, तो हम वहीं यहाँ पे क्या निकालेंगे, पी ऑफ माइनस वन। तो ये क्या हो जाएगा मेरा टू, एक्स के पे माइनस वन आ जाएगा, माइनस टू एक्स क्यूब की जगह पे माइनस वन क्यूब हो जाएगा, प्लस सेवन हो जाएगा। ओके, ये आपने जैसे लास्ट प्रैक्टिस सेट में भी किया है, इतना कुछ डिफिकल्ट है नहीं। टू इंटू माइनस वन करेंगे तो क्या मिल जाएगा मुझे, माइनस टू मिल जाएगा, right. Two minus two into minus one, देखिए माइनस वन का क्यूब क्या हो जाएगा, माइनस वन ही रहेगा, तो क्या आ जाएगा, माइनस टू इंटू माइनस वन करूंगा तो क्या मिल जाएगा मेरे को यहाँ पे, प्लस टू प्लस सेवन। देखिए माइनस टू प्लस टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो हमको क्या बचेगा यहाँ पे आंसर में, सेवन बचेगा। तो देयरफॉर तो मुझे वैल्यू मिल गई final P of minus one equal to seven मिल गई।
ओके, बहुत ही सिंपल था, कुछ खास था नहीं। और बाकी जो दो सब पार्ट है वो आप टेबल ट्राई कीजिएगा, कुछ भी नहीं है उसके अंदर, केवल वैल्यू पुट करनी है। और अभी तक तो आपका ये लॉजिक भी काफी अच्छे से क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है आपको, देखिए कुछ, अ, पी ऑफ वन निकालना है, पी ऑफ जीरो निकालना, पी ऑफ माइनस टू निकालना है। चलिए इसमें हम लोग ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं, सेकंड वाला जो सब पार्ट है। मैं पहले पी ऑफ वन अगर मुझे निकालना है तो मैं क्या करूंगा, पी ऑफ वन, उसके लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर मतलब वन स्क्वायर लिख दूंगा मैं यहाँ पे, माइनस टू वाई की जगह पे फिर से मैं वन पुट कर दूंगा, प्लस फाइव पुट कर दूंगा, राइट। तो वन स्क्वायर आपको पता है क्या होता है, वन हो जाएगा, माइनस टू इंटू वन करूंगा तो माइनस टू आ जाएगा, प्लस फाइव आ जाएगा। इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो सिंपली आपको क्या मिल जाएगा, फोर मिल जाएगा। बहुत ईजी था ये। Same way P of zero भी निकालना है आपको, बस तीनों की तीनों वैल्यू निकालनी, इतना कुछ डिफिकल्ट है नहीं। जीरो स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, माइनस टू इंटू जीरो आ जाएगा, प्लस फाइव आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, zero minus zero plus five equal to क्या मिल जाएगा मेरे को, फाइव मिल जाएगा, राइट। सिमिलर वे में हम लोग क्या निकालेंगे यहाँ पे, पी ऑफ माइनस टू भी निकालेंगे, पी ऑफ माइनस टू। यहाँ पे भी आप वही करेंगे, माइनस टू स्क्वायर कर देंगे, माइनस टू वाई की पे हमको फिर से क्या पुट करना है, माइनस टू पुट करना है, प्लस फाइव। देखो माइनस टू स्क्वायर क्या हो जाएगा, आपको पता है क्या आ जाएगा, हमको मिलेगा फोर मिलेगा। Minus two into minus two is equal to again four हो जाएगा, प्लस फाइव करेंगे हम लोग यहाँ पे, तो नाइन प्लस फाइव क्या हो जाएगा, फोर्टीन। I hope आपको समझ में आ गया होगा क्या करना है। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन भी जो है बहुत ही इजी है। इसमें बोल रहा है कि पॉलिनोमियल है जिसकी वैल्यू में ट्वेल्व गिवन है फॉर m equal to to के लिए, मतलब मुझे पी ऑफ एम गिवन है यहाँ पर, p of m equal to क्या गिवन है, m cube plus two m plus a. और m इक्वल टू टू के लिए जो वैल्यू गिवन है यहाँ पर आप देख सकते हैं m इक्वल टू टू के लिए ट्वेल्व मिल रहा है मेरे को, तो हम इसका यूज करेंगे। हम इसका मतलब हमें क्या निकालना है, पी ऑफ टू निकालेंगे हम लोग यहाँ पर, पी ऑफ टू, हमारा एम क्यूब क्या गिवन है हमको, मतलब टू क्यूब हो जाएगा यहाँ पर अभी, प्लस टू इंटू टू आ जाएगा, प्लस ए आ जाएगा, राइट। तो टू क्यूब क्या मिल जाएगा आपको, एट हो जाएगा, two into two is four plus a हो जाएगा। तो ये एट प्लस फोर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व प्लस ए। तो ये हमें किसकी वैल्यू मिल गई, पी ऑफ टू की। लेकिन आपको पता है हमको गिवन है ये वैल्यू, कौन सी वैल्यू गिवन है, p of two equals to कितना है, ट्वेल्व है। यहाँ पे आप लिख सकते हैं ब्रैकेट के अंदर में ये गिवन है अपने को, राइट। तो मैंने लिख दिया यहाँ पर, तो पी ऑफ टू की मैं वैल्यू अगेन पुट कर दूंगा, twelve equal to twelve plus a. तो ए इक्वल टू क्या मिल जाएगा मुझे, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व, तो ए इक्वल टू हो जाएगा जीरो। ओके, I hope आपको यार और भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कुछ भी नहीं करना था इसके अंदर, बहुत सिमिलर थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन। तो फोर्थ क्वेश्चन एक बार आप अपना नोटबुक लेके बैठे होंगे हमेशा की तरह से, तो आप ये फोर्थ क्वेश्चन ट्राई कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे factor theorem जो मैंने आपको बताया था factor theorem के लिए, अब देखिए यहाँ पे जो देके रखा हुआ है एक्स प्लस वन देके रखा है डिवाइड करने के लिए, तो एक्स प्लस वन को मैं अगेन क्या कर दूंगा, ये रफ आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, इसको जीरो लूंगा तो x equal to minus one मिल जाएगा। तो मुझे पी ऑफ एक्स जो है वो गिवन है, पी ऑफ एक्स क्या गिवन है हमको, x square minus seven x plus nine given है, राइट। तो अभी मुझे यहाँ पे क्या फाइंड करना पड़ेगा, पी ऑफ माइनस वन, और जो मिलेगा मेरा वही क्या हो जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा। हम लोग क्या यूज कर रहे हैं यहाँ पर, factor theorem यूज कर रहे हैं। इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, factor theorem और remainder theorem नियर अबाउट बहुत सिमिलर है। आपको इतना टेंशन नहीं लेना कहाँ पे फैक्टर लगाना है कहाँ पे रिमाइंडर लगाना है, बहुत बच्चे डाउट करते हैं, ऐसा कोई भी डाउट क्रिएट करने की माइंड के अंदर कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब एक्स के पे हम लोग क्या पुट कर देंगे, माइनस वन अगेन स्क्वायर हो जाएगा, माइनस सेवन फिर से माइनस वन आ जाएगा एक्स की पे, प्लस नाइन हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया, माइनस वन स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, प्लस सेवन आ जाएगा, प्लस नाइन आ जाएगा। तो ये मेरे को क्या मिल गया, रिमाइंडर मेरा मिल गया मेरे को यहाँ पे सेवनटीन। तो यही मेरा क्या हो जाएगा, रिमाइंडर हो जाएगा। देयरफॉर हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं रिमाइंडर इज सेवनटीन। ये थोड़ा सा न्यू कॉन्सेप्ट है तो एक हल्का सा क्वेश्चन मैं और कर देता हूं आपके लिए। ये रहा हमारा अपना मतलब थर्ड सेकंड सब पार्ट। यहाँ पे x माइनस ए गिवन है, तो हम लोग यहाँ पे क्या निकालेंगे, तो p of x क्या गिवन है अपने को, जो गिवन है वो लिख दीजिए यहाँ पे, two x cube minus two x square plus a x minus a. Okay, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू एक्स क्यूब है तो यहाँ पे हम लोग क्या पुट करेंगे, अभी p ऑफ ए निकालेंगे। आपको पता है मैं p की एक्स के पे मैंने ए क्यूब पुट किया है, क्योंकि यहाँ पे जो मेरे को गिवन था x माइनस ए गिवन था, तो इसका सिंबल रिवर्स कर दिया, माइनस ए क्या आ जाएगा प्लस, तो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, ए पॉजिटिव का लिख दिया। ओके, अब हम लोग यहाँ पे वही वैल्यू पुट करेंगे, टू ए का क्यूब हो जाएगा यहाँ पर, माइनस टू ए स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, प्लस ए एक्स के पे फिर से ए पुट कर दूंगा, माइनस ए हो जाएगा, राइट। तो टू ए क्यूब मिल गया मेरे को यहाँ पर, माइनस टू ए स्क्वायर हो गया, प्लस ए, ए इंटू ए क्या हो जाएगा, प्लस ए स्क्वायर हो जाएगा, माइनस ए आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two a cube minus two a square plus a square क्या हो जाएगा, minus a square minus a, यही बचा हमारा। तो ये हमारा क्या हो गया यहाँ पर, जो टोटल टर्म देके रखी हुई है वो रिमाइंडर हो जाएगा। तो रिमाइंडर इज आप लिख सकते हैं, remainder is two a cube minus a square minus a. Okay, तो आपको ये समझ में आ गया होगा। थर्ड सब पार्ट एक बार आप ट्राई करेंगे, थोड़ा सा उसके अंदर कैलकुलेशन ज्यादा है बट आप ट्राई करेंगे तो हो जाएगा। तो अब देखिए इस क्वेश्चन में भी वही सिमिलर देके रखा हुआ है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये वाला जो पॉलिनोमियल है आपको देके रखा हुआ है कि ये वाला पॉलिनोमियल को हमने डिवाइड किया है y प्लस टू से, तो रिमाइंडर फिफ्टी मिला, तो मैं वैल्यू ऑफ एम निकालना है। तो मेरा पी ऑफ वाई जो गिवन है पहले मैं वो लिख लूंगा यहाँ पर। तो पी ऑफ वाई जो मेरे को गिवन है यहाँ पर वो है y cube minus five y square plus seven y plus m. Okay, तो यहाँ पे y की जो वैल्यू है हम लोग क्या पुट कर देंगे, माइनस टू पुट कर देंगे। तो p of minus two equals to क्या हो जाएगा, वाई क्यूब मतलब माइनस टू क्यूब हो जाएगा, minus five minus two square plus seven minus two plus m हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे रिमाइंडर भी हमको फिफ्टी गिवन है, तो हम लोग चाहे तो डायरेक्टली पुट कर सकते हैं, बट पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पे। तो माइनस टू क्यूब क्या हो जाएगा, माइनस एट हो जाएगा, देखिए two square minus two square क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, तो minus, plus four into minus five क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी आ जाएगा यहाँ पे, फाइव फोर इज माइनस ट्वेंटी और seven two is minus fourteen plus m. तो इन सबको अगर हम एडअप करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पे मिल जाएगा minus forty two plus m मिल जाएगा, राइट। उसके बाद में अभी यहाँ पे आपको पी ऑफ माइनस टू की वैल्यू मिल गई है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस हमारा जो रिमाइंडर गिवन था हमें फिफ्टी गिवन है, तो हम यहाँ पे फिफ्टी से इसको इक्वेट कर देंगे, इसके हमें वैल्यू एक तरह से गिवन है। तो हमारे को एम की वैल्यू निकालिए, माइनस फोर्टी टू को मैं शिफ्ट करूंगा तो fifty plus forty two equal to क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा। तो एम इक्वल टू की मुझे वैल्यू मिल जाएगी नाइन्टी टू। ओके, तो सेवन्थ क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा सिमिलर है, जिस तरह से हमने सिक्स क्वेश्चन किया था उसी तरह से है सेवन्थ क्वेश्चन भी। तो एक बार आप ट्राई करेंगे उसको, नोटबुक लेकर बैठे होंगे, जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ आपको ट्राई करते रहिए साथ साथ में। सेवन्थ क्वेश्चन में भी वही करना है और सिमिलर वे में एट्थ क्वेश्चन में भी वही करना है। अब नाइन्थ क्वेश्चन थोड़ा सा हटके है, तो मैं आपके लिए एक दो क्वेश्चन कर देता हूँ यहाँ पे। Using the factor theorem determine whether q x is a factor of p x और नॉट। मतलब हम लोग रिमाइंडर निकालें और रिमाइंडर अगर जीरो आया तो उसका फैक्टर है, अदरवाइज उसका फैक्टर वो नहीं होगा। ठीक है, तो पी ऑफ एक्स हमको यहाँ पे गिवन है ऑलरेडी, तो मैं अभी यहाँ पे क्या करूंगा, पी ऑफ वन निकालूंगा। पी ऑफ वन हो जाएगा तो वन क्यूब हो जाएगा यहाँ पर, माइनस वन स्क्वायर हो जाएगा, माइनस वन माइनस वन आ जाएगा। वन क्यूब क्या हो जाएगा आपको पता है, वन हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। और उसके बाद में अगेन माइनस वन है और माइनस वन है, आप कैंसिल करेंगे तो आपको क्या मिलने वाला है फाइनली यहाँ पे जो मिलेगा, देखिए यहाँ पे जो था अपना ये माइनस एक्स है और यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग माइनस वन पुट कर रहे हैं। इसके लिए माइनस वन का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस वन हो रहा है, तो minus one plus one cancel, plus one और माइनस वन कैंसिल हो रहा है, तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, जीरो मिल जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, क्यू एक्स क्या हो रहा है, फैक्टर हो रहा है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं therefore q x is a factor of p x. ठीक है, आपका रिमाइंडर का जीरो आ रहा है तो फैक्टर होगा, रिमाइंडर का जीरो नहीं आ रहा तो आपका फैक्टर नहीं होगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा फंडा, कुछ भी नहीं करना है आपको, बस यहाँ पे वैल्यू ही निकालनी है जो कि हम पहले भी कर चुके हैं। अब हम लोग यहाँ पे, अ, सेकंड वाला जो है, सेकंड वाला पे एक बार ट्राई कीजिएगा, सिमिलर वे में उसको अप्लाई करना, थोड़ी सी वैल्यू बढ़ी है तो कैलकुलेशन हल्का सा टाइम ज़्यादा लगेगा, पर आप ट्राई करेंगे तो हो जाएगा, इतना कुछ खास डिफिकल्ट नहीं है। हमें चेक करना है, देन फाइंड द रिमाइंडर। अब यहाँ भी वही फंडा यूज होगा, थोड़ा सा टिपिकल जा रहा है क्योंकि पावर बड़ी देख के नॉर्मली बच्चे डर जाते हैं। यहाँ पे x is to power thirty one दे के रखा है, प्लस थर्टी वन दे के रखा है, ये होगा नहीं होगा, कैसे होगा। तुमको देखिए पी ऑफ एक्स हमको ऑलरेडी गिवन है, अगर हम अज्यूम कर लें यहाँ पे पी ऑफ एक्स हमें गिवन है, x is to power thirty one plus thirty one हो गया, राइट। अब देखिए आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, x is to power thirty one है तो हमको अभी कौन सी वैल्यू निकालेंगे, पी ऑफ माइनस वन निकालना होगा। क्यों निकालना होगा आपको पता है, अगर आपने पहले जो मैं भी क्वेश्चन बता रहा हूँ इस प्रैक्टिस सेट के अगर आपने समझे हैं तो ठीक है, माइनस और ये आ जाएगा इस तरह से। अब देखिए आपको सोचना किस तरह से है, यहाँ पर, यहाँ पर आप सोचेंगे minus one raise to power thirty one आ रहा है, राइट। तो माइनस वन की अगर ऑड पावर है कोई भी नेगेटिव नंबर की तो वो क्या होगा, नेगेटिव ही रहेगा। तो माइनस वन की पावर थर्टी वन हो या थर्टी हो, थर्टी फाइव हो, तो किस तरह से होगा, ऑड पावर आ रही है, ऑड आ रही है तो नेगेटिव टर्म है तो नेगेटिव ही रहेगा। तो ये क्या आ जाएगा आपका यहाँ पर माइनस वन ही रहेगा प्लस थर्टी वन, तो आपका रिमाइंडर क्या मिल गया, थर्टी मिल गया। ओके, तो आप लिख सकते हैं देयरफॉर रिमाइंडर इज थर्टी, वो फर्स्ट स्टेटमेंट लिखने की बात है। बहुत ही सिमिलर जो फंडा मैंने अभी यूज किया यहाँ पर टेंथ क्वेश्चन में, वही सिमिलर फंडा जो है इलेवंथ में यूज हो रहा है। आपको यहाँ पे क्या करना हो, दोनों टाइम रिमाइंडर जो है दोनों टर्म्स की कंडीशन में m raise to power twenty one है और m raise to power twenty two है, दोनों केस के अंदर आपका रिमाइंडर जो आएगा वो क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, शो कर सकते हैं with the help of factor theorem. तो एक बार आप ट्राई करेंगे और बहुत सिंपल है, बिल्कुल भी नहीं घबराना है इलेवंथ क्वेश्चन देख करके। बस ये पावर देखने में बड़ी लग रही है, बट जो फंडामेंटल या लॉजिक जो यहाँ के अंदर में यूज हो रहा है वो बहुत ही सिंपल और बहुत ही ज्यादा क्या है, इजी है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थोड़ा सा कह सकते हैं आप हटके क्वेश्चन है, तो आपको बता के दूंगा कि यहाँ पे क्या बोल रहा है कि x minus two and x minus one by two both are factors of the polynomial this, then show that m equal to n equal to two. अगर ये क्वेश्चन जो है ना मेरा, ये यहां से लेकर के केवल यहां तक भी देता ना तो भी बात वही थी। कैसे थी, हमें खाली इन शॉर्ट हमें क्या करना होगा, m की और n की जो है वो वैल्यू निकालनी होगी। ठीक है, तो हमें x minus two भी फैक्टर है और x minus one by two भी फैक्टर है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, कौन से पॉलिनोमियल का मेरा px जो गिवन है वो, तो यहाँ पे ये जो चीज मुझे गिवन है ये मेरा क्या है, px हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, आपको पता है ये क्या हो जाएगा, px, px equal to क्या लेके रखा हुआ है, n x square minus five x plus m. Okay, अब यहाँ पे दो कंडीशन क्रिएट हो रही हैं, तो पहली कंडीशन जो है वो हम निकालेंगे p of to निकालेंगे, और साइमल्टेनियसली हमें क्या निकालना होगा, p of one by two भी निकालना होगा। ऐसा आपको क्यों करना आपको पता है, तो बार बार वही चीज मैं रिपीट नहीं करूंगा। तो p x square के पे क्या आ जाएगा, टू स्क्वायर आ जाएगा, प्लस अभी हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर माइनस, सॉरी प्लस नहीं, यहाँ पे माइनस फाइव है और एक्स के पे फिर से अगेन क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, प्लस एम आ जाएगा। और देखिए पी ऑफ टू आपको पता है ऑलरेडी फैक्टर गिवन, तो इसको हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जीरो के इक्वल में रख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, four n minus ten plus m हो जाएगा। सिमिलर वे में हम लोग यहाँ पे भी पुट करेंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम एक्स स्क्वायर है तो एम की जगह पे तो एम ही, एन, एन ही रहेगा, सॉरी इट्स नॉट एम, ये जो है मेरा क्या है यहाँ पर एन है, तो यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा, ये एन एक्स स्क्वायर के पे क्या हो जाएगा, one by two square minus five one by two plus m हो जाएगा। ओके, तो अभी यहाँ पे मुझे क्या मिल जाएगा, one by four n minus five by two plus m हो जाएगा। तो p of one by two भी आपको गिवन है कि क्या है, फैक्टर है, तो ये भी इक्वल, इक्वल किसको इक्वेट कर दूंगा मैं, फोर से इक्वेट कर दूंगा। तो यहां पे जो मेरे को इक्वेशन मिलेगी four n plus m equal to क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस पूरी इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जीरो इंटू फोर करूंगा तो मेरा क्या हो जाएगा, जीरो ही रहेगा यहाँ पर। इक्वल टू फोर से मल्टीप्लाई किया वन बाय फोर को तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे एन मिलेगा। इसको करूंगा तो यहाँ पे माइनस टेन मिलेगा और यहाँ पे क्या मिलेगा, फोर एम मिलेगा। तो ये मेरी क्या हो गई, यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन हो गई है। और ये जो इक्वेशन हो रही है four m plus n equal to क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, क्योंकि माइनस टेन को मैंने शिफ्ट किया है, तो ये सेकंड इक्वेशन हो जाएगी। अब देखिए ये इक्वेशन जो दोनों की दोनों है आपको सॉल्व करने का एक चैप्टर है अलग से अभी, जो कि हम आगे पढ़ेंगे, उसके अंदर मैं आपको बताऊं कैसे इन इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। अगर आपको पता है तो वेल एंड गुड। आप इन दोनों इक्वेशन को भी क्या करेंगे, यहाँ पे सॉल्व करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन को, और उनको अगर आप साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आपको एम की और एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, मिल जाएगी। शायद थोड़ा बहुत आपको आइडिया होगा भी, लास्ट क्लास में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो अपने आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरह साइमल्टेनियस इक्वेशन को हम लोग सॉल्व करते हैं। अब आपको इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है और उसकी वैल्यूज पुट करनी है, ठीक है। अब यहाँ पे थर्टीन क्वेश्चन जो देकर के रखा है उसके आपको बहुत थोड़ी थोड़ी सी मैं आपको हिंट दे देता हूँ। यहाँ पे कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पे पी ऑफ एक्स गिवन है, तो पी ऑफ टू निकालेंगे, पी ऑफ माइनस टू निकालेंगे और P of minus P of one निकालेंगे। इन तीनों वैल्यूज को ऐड करना और कुछ भी नहीं करना है, वैल्यूज पुट करनी है और आंसर मिल जाएगा। I hope आपको इस वीडियो से काफी हेल्प हुई होगी। आपको मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you.